नमस्कार दोस्तों, अपराजिता के फूलों का उपयोग शनि और शिव की पूजा में किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार यह फूल शनि का विशेष प्रिय है। अपराजिता के फूल घर में उत्तर यानी नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट दिशा में यानी कि उत्तर पूर्व के डायरेक्शन में दिशा में होते हैं, लगाना शुभ होता है। शास्त्रों में विभिन्न देवताओं के पसंदीदा फूलों का उल्लेख मिला है। नीला अपराजिता फूल विष्णु और शनि दोनों को बहुत प्रिय है। शास्त्रों के अनुसार इस फूल के कुछ उपाय करने से आर्थिक परेशानियों से छुटकारा मिल सकती है। इस फूल की विभिन्न ज्योतिषीय विधियों में नारायण, लक्ष्मी और शनि की कृपा प्राप्त होती है। इसके प्रभाव से किसी भी प्रकार का आर्थिक संकट समाप्त होता है और परिवार में समृद्धि आती है। दोस्तों, ये जो पेड़ पौधे और फूल पौधे होते हैं, इनका संबंध बहुत ही प्राचीन काल से मनुष्य के साथ जुड़ा हुआ है। सबसे पहले अपराजिता के फूल आप घर में लगा सकते हैं। कई लोगों के ये क्वेश्चंस आते हैं कि अपराजिता के फूलों को घर में लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। अपराजिता के फूल आप घर में ज़रूर लगाइए। हालांकि अगर आप वास्तु के अनुसार पेड़ को सही दिशा में लगाते हैं तो आपको अधिक लाभ मिल सकता है। वास्तु के अनुसार अपराजिता के फूलों को नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में लगाना चाहिए। शुभ दिन के लिए हर मंगलवार को बजरंगबली के चरणों में अपराजिता के फूल चढ़ाएं। पूजा के बाद इस फूल को लेकर अपने तिजोरी में या जहां पैसे रखते हैं गल्ले में, यदि आप दुकान पर बैठते हैं तो, या औरतें अपने लॉकर में घर के तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आप जल्द ही अपने आर्थिक स्थिति में सुधार देखेंगे, परिवार में धन की प्राप्ति होगी। दोस्तों, जब हम ऐसे उपाय करते हैं तो इसका इफ़ेक्ट सबसे पहले घर में ये दिखता है कि घर में एक शांति और एक खुशहाली सा माहौल आना शुरू होता है। व्यापार में यदि हानि हो रही हो तो अपराजिता को इससे, अपराजिता के फूल की सेवा करने से और ये उपाय करने से इससे मुक्ति मिल सकती है। ऐसे में अपराजिता की जड़ को नीले कपड़े में बांधकर दुकान के बाहर लटका दें। व्यापार में तेजी से सुधार हो सकता है। व्यापार शुरू करने से पहले आप ज्योतिषियों द्वारा बताए गए इस तरीके को ज़रूर आजमाइए। दोस्तों, अब आप सोचोगे अपराजिता की जड़ कहाँ मिलेगी? कहीं से भी आप छोटा सा कट करके ले सकते हैं। अपराजिता का जो पौधा है ये बेलें होती हैं, बेलें की तरह ऊपर की तरफ बढ़ती हैं। मेरा एक और चैनल है एवरग्रीन गार्डन, जिसका लिंक मैं कमेंट सेक्शन में दे दूंगी। आप लोग देख सकते हो कि इन फूलों को किस तरीके से लगाते हैं।
कौन सा फर्टिलाइज़र देते हैं। जिन भाई बहन को ज़रूरत है वो ज़रूर जाकर पेज पर एक बार देख लीजिए। धन की समस्या से छुटकारा पाने के लिए सोमवार के दिन शिवलिंग पर अपराजिता के फूल चढ़ाए जाते हैं। शनिवार के दिन इस फूल को शनिदेव को अर्पित करें। ऐसा करने से आप शारीरिक तौर पर भी बलवान होंगे और आपकी आर्थिक स्थिति भी ठीक होगी। जिन जातकों को काम में परेशानी आ रही है या लंबे समय से कोई प्रमोशन वगैरह रुका हुआ है जो नहीं हो रहा है, उन्हें दुर्गा को छह अपराजिता के फूल और फिटकरी के पांच टुकड़े अर्पित करने चाहिए। फिर इसे एक दिन आप अपने साथ रखें। वैसे विधान तो ये है कि कमर वगैरह में बेल्ट की तरह बांध लें। यदि आपको सही लगता है तो आप कमर में बांध सकते हैं, अदरवाइज़ आप गले में भी पहन सकते हैं, अपनी जेब में रख सकते हैं। पूरे एक दिन तक ये आपको अपने साथ रखना है और अगले दिन इन फूलों को पानी में बहा दें। दोस्तों, एक और समस्या देखने मिलती है कि अक्सर आप लोग ये कहते हो कि हमारे आसपास कोई नदी, तालाब, कुआं नहीं है। ऐसे सिचुएशन में आप इन फूलों को किसी पेड़ के नीचे रख दें, फिटकरी और फूलों को पेड़ के नीचे रख दें तो कोई दोष नहीं लगेगा। ऑफिस जाते समय अपनी जेब में फिटकरी का एक टुकड़ा जरूर रखें, नतीजतन आपको जल्द ही सफलता मिल सकती है। फिर नौकरी चाहने वाले जो इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं वो भी अपनी जेब में एक फिटकरी का टुकड़ा जरूर रखें। शनि के बुरे प्रभाव से भी ये जो उपाय आप करोगे, जो अपराजिता के उपाय हैं, ये शनि के बुरे प्रभाव से भी आपको बचाते हैं। एक समस्या और आजकल बहुत देखने को मिलती है, कई जातक, कई व्यूअर्स मेरे ऐसा बोलते हैं कि पैसा तो कमाता हूँ लेकिन सैलरी आते ही पता नहीं कहाँ छू मंतर हो जाता है, बिल्कुल भी पैसा टिकता नहीं है। दोस्तों, ये बहुत ही गंभीर समस्या है। इस पर आगे भी मैं कई वीडियोस बनाऊंगी क्योंकि मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इससे रिलेटेड। लेकिन अभी मैं एक अपराजिता से जुड़ा हुआ एक उपाय आपको बताती हूँ। बहुत सारा पैसा कमाने के बाद भी ऐसा लगता है कि सारा पैसा खर्च हो गया है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, बरकत बिल्कुल नहीं हो रही और जितने पैसे आते हैं वो खर्च ही हो जाते हैं, तो सोमवार के दिन अपराजिता के पांच फूल लेकर उन्हें जल में प्रवाहित कर दें। इससे कुछ ही दिनों में समस्या का समाधान हो जाएगा और पैसा बचने भी लगेगा। दोस्तों, आज मंडे के मॉर्निंग में ही मैं ये वीडियो पोस्ट कर रही हूँ, तो आज आप पूरे दिन ये काम कर सकते हैं। कई लोग ऐसा बोलते हैं कि वीडियो लेट देखा था, इसलिए मैं सुबह के पाँच बजे वीडियो पोस्ट करती हूँ, दो बजे दोपहर को एक वीडियो पोस्ट करती हूँ जिसमें कि मैं आगे आने वाले पर्व तीज त्यौहार के बारे में बताती हूँ। मॉर्निंग के वीडियोज़ अक्सर पेड़ पौधे और फूलों से रिलेटेड होते हैं।
मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भगवान विष्णु, शिव और माँ दुर्गा को नीले रंग के अपराजिता के फूल अर्पित करें। इससे सभी देवी देवता प्रसन्न होते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन में खुशहाली आएगी और आपकी तरक्की भी होगी। जिन लोगों की शादी नहीं हो रही है या वैवाहिक जीवन में दिक्कतें आ रही हैं, उन्हें किसी सुनसान जगह में मिट्टी में पांच अपराजिता के फूल दबा देने चाहिए। जमीन को खोदते समय लकड़ी की वस्तु का प्रयोग करें, इससे शनि दोष भी दूर होगा। दोस्तों, वैसे इसके पीछे वैज्ञानिक कारण भी है। मैं आपको बता दूं कि आजकल जो ये बरसातों का टाइम है, ज़मीन में बहुत सारे जो होते हैं कीड़े मकोड़े जगह बना कर रखते हैं, तो यदि लोहे की किसी ऐसी कुल्हाड़ी वगैरह का हम इस्तेमाल करेंगे तो उनके जान को खतरा हो सकता है। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए लकड़ी से थोड़ा धीरे धीरे खुदाई करें। हर चीज़ के पीछे वैज्ञानिक कारण भी होता है और आध्यात्मिक कारण भी होता है। हमें उस चीज़ों को समझना होता है। जिनके घर में बरकत नहीं होती है, उन्हें मोक्षदा एकादशी के दिन व्रत रखकर या पूजन के दौरान भगवान श्री कृष्ण को नीले रंग का फूल चढ़ाना चाहिए। इससे व्यक्ति को सभी पापों से मुक्ति मिलती है। साथ ही ऐसे लोगों के पास रुपए पैसे की कभी कमी नहीं होती है। अगर आपका मंगल ग्रह कमज़ोर है और दुश्मन आप पर हावी रहते हैं तो मंगलवार या शनिवार को हनुमान जी को नीले फूल अर्पित करें। ध्यान रहे कि फूल चढ़ाने के लिए सूर्यास्त के बाद का समय चुनें।